सलाम वालेकुम उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक है। तो मैं फजर की नमाज़ से ही ब्लॉग बनाना स्टार्ट कर दिया और इधर जन्नत भी सो कर उठ गया। तो दोस्तों जन्नत उसकी पेम्पर्स खुद फेंकना पसंद करता है और उसकी जो पेम्पर्स था वो पुराना वाला वो ख़त्म हो गया।
तो
स्टॉक में नया था और मैंने ले लिया। तो उसके बाद मैं पेम्पर्स पहना के और कपड़ा भी लगा दूंगी क्योंकि अब बहुत सर्दी है तो उसको जंपर लगाना पड़ेगा।
আর জুতা জুতা।
तो फिर कपड़ा पहना के मैं आ गया हूँ जन्नत के लिए ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। ब्रेकफास्ट में मैंने आज ओट्स दूंगी और मैंने ओट्स में थोड़ा सा सीरियल भी डालती हूँ और दूध भी डालती हूँ। मैं बहुत इजी तरीके से ओट्स देती हूँ और मैं बोल में लेकर गर्म पानी डाल देती हूँ और उसके बाद हो जाता है। मैंने बहुत सारी रेसिपी देखी है ओट्स की, लोगों ने बॉईल करते हैं। मैं सिर्फ गर्म पानी ही डालती हूँ और कुछ भी नहीं करती क्योंकि जन्नत ऐसा ही लाइक करता है। तो मैं अब आ गई हूँ मेरी बेबी को खाना खिलाने के लिए और मुझे बहुत ठंड लग गया इसलिए मेरी आवाज़ भी ठीक ठाक नहीं है। तो मैंने मेरे बेबी को खाना खिला दिया और उसके बाद मेरी बेबी का टेबल जो चेयर के साथ लगा हुआ है मैं बहुत अच्छे से क्लीन कर दूंगी क्योंकि मैं जब भी मेरी बेबी को खाना खिलाती हूँ उसके बाद उसके टेबल बहुत अच्छे से क्लीन करती हूँ और क्लीन करने के बाद फोल्ड करके एक कोने में रख देती हूँ क्योंकि खाना खिलाने के बाद तो उसका और ज़रूरत नहीं पड़ता। तो दूसरे टाइम जब खाना खिलाऊंगी तब बाहर निकालूंगी। तो उसके बाद मैं जो जो चीज़ इस्तेमाल किया उनको धोकर अच्छी तरह से एक जगह पर रख दूंगी। तो मैं व्यूअर्स को इतना ही कहना चाहूँगी, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब की दीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। और मैं सब कुछ ठीक करके बाहर आई हूँ और इधर जन्नत उसके चाचा के साथ खेल रही है और उसके दादा को टाटा कह रही है। तो बाहर आके देख रही हूँ नाइमा भी जाग गया और अब तो जन्नत के खेलने के साथी मिल गया है। लुकमान भी है, नाइमा है, उन लोगों के, के साथ वो खेलेंगे। तो फिर जन्नत को उन लोगों के पास छोड़कर मैं इधर चली आ गई थी खिचड़ी बनाने के लिए।
क्योंकि लंच में जन्नत को मैं खिचड़ी देती हूँ और मेरे खिचड़ी भी हो गया है। तो आप लोग देख रही है नईमा के साथ सुबह से था और नईमा अभी तक नहीं गया उसको छोड़कर, क्योंकि सारे दिन नईमा जन्नत के साथ ही रहता है। तो फिर मैं जन्नत को खाना खिला दूँगी और वो कार्टून देख देख कर ही खाना खाते हैं। अगर नाश्ता नहीं दूँगी तो वो खाना नहीं खाएगा। माशाल्लाह मेरी बेबी को खाना खिला दिया और खाना खाने के बाद मैं कपड़ बदल देती हूँ। और मैं आज पहले सुबह नहीं वेल मैसेज किया, इसलिए मैं खाना खिला के आप चली आई हूँ उसको वेल मैसेज करने के लिए। सो मैं यहाँ पर सरसों के तेल लाई हूँ और जन्नत बहुत तंग करता है, उसको भी हाथ में तेल देना पड़ता है। तो उसने भी मैसेज किया और मैंने भी कर दिया और इधर कपड़ा भी पहना दिया। अब मैं कपड़ा वॉशिंग मशीन में डाल दूँगी और ज़्यादा कपड़ा नहीं हुआ धोने के लिए। जब और भी कपड़ा बाहर निकालेगा तब मैं वॉशिंग मशीन चालू कर दूँगी। और उसके बाद मैं चली आई हूँ मेरी दूसरी रूम ठीक करने के लिए। मैं मेरी बेड क्लीन ही रखना पसंद करती हूँ और इसलिए हर वक्त यही काम पर लगा रहता हूँ। इधर जन्नत की गाड़ी में भी धूल लग गया, इसको भी मैं साफ कर दूँगी। और अब टाइम हो गया है जन्नत के सोने के लिए। तो फिर जन्नत भी सो गया और अब मैं घर को बहुत अच्छे से क्लीन कर दूँगी, झाड़ू लगा दूँगी और पोछा भी कर दूँगी। तो व्यूअर्स, आप लोगों को मैं एक बात शेयर करना पसंद करती हूँ, मेरे एक बात बताना चाहती हूँ। मुझे ना मेरे घर क्लीन करना बहुत अच्छा लगता है। जब मैं खुद करती हूँ तब बहुत अच्छे लगते हैं, कोई टेंशन नहीं रहता। तो मैं फ्लोर क्लीन करके अब चली आई हूँ सोफ़े के पास और जन्नत सोफ़े ठीक ठाक नहीं रखने देती, वो उठकर ही पहले सोफ़े को तोड़ दे, फेंक देते हैं फ्लोर में। और अब वो जब सो गया तो मैं सोफ़े ठीक कर रही हूँ। और जहाँ पर धूल है उसको मैं क्लीन कर, ये जो रेड फ्लावर है ना वो जन्नत के बर्थडे पर गिफ्ट पर उठा था और इसको भी मैं क्लीन कर दूँगी। और मेरा घर क्लीन हो गया है। तो अब मैं चली आई हूँ वॉशरूम पर और इधर बहुत गंद लग गया और इसको भी बहुत अच्छे से क्लीन कर दूँगी क्योंकि आज फ्राइडे है और मैं फ्राइडे को सब कुछ बहुत अच्छे से क्लीन करती हूँ।
और मैं सब कुछ धो लिया है ठीक ठाक से और मैं अब उसको जगह पर रख दूँगी। सो व्यूअर्स, अब तक आप लोगों को मेरे ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिए। ये जो सेल्फ देख रहे हैं ना आप लोग, इसको मैं ऑनलाइन से ऑर्डर करके लाई हूँ और इसके प्राइस है एटीन हंड्रेड टका बीटी प्राइस। और इसको यूज़ कर कर मुझे बहुत अच्छा ही लगा, बहुत अच्छे से चीज़ें रख पाती हूँ, अदरवाइज़ जगह ही नहीं होता है। तो फिर उसके बाद मैं मिरर क्लीन किया और घर पे चली आई हूँ। और इधर आके देख रही हूँ मैंने ओवन तो क्लीन ही नहीं किया। तो फिर मैंने ओवन को क्लीन करने के लिए लग गई हूँ, क्योंकि मेरी बेबी के खाना बार बार गर्म करना पड़ता है और उसके लिए क्लीन रखना भी ज़रूरी है। तो मैंने सब कुछ बाहर निकल के प्लेट भी बाहर निकाला और धोकर अच्छे से सूखे हुए कपड़ से मोछ लिया और उसके बाद जगह पर रख दूँगी। सो मैंने ओवन भी क्लीन कर दिया और उसके बाद मैं नहा के भी आ गई हूँ और उसके बाद मैंने यही क्रीम लिया। ये क्रीम मैंने डे को लगाती हूँ, ओनली फेस में ही यूज़ करती हूँ और लोशन भी यूज़ करती हूँ। और इधर जन्नत भी सोकर उठ गया है और दूसरी तरफ नईमा भी बेसब्री से इंतज़ार कर रही है जन्नत के लिए और वो कब उठेगा और उसको लेकर वो बाहर जाके खेलेगा। तो जन्नत भी बिल्कुल रेडी है और उसको लेके आप बाहर जाऊंगी क्योंकि सुबह से शाम हो गया है अब। तो हम बाहर जा रहे हैं और मैं भी पीछे पीछे जा रही हूँ क्योंकि मुझे भी देखना पड़ेगा जन्नत किसके साथ है, क्योंकि नईमा के साथ अकेले नहीं देती हूँ क्योंकि वो भी छोटा बच्चा है। और बाहर आके देख रही हूँ लुकमान भी साथ में है। तो फिर दोस्तों आज इतना ही है। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिए और मेरे लिए, मेरी बेबी के लिए और फैमिली के सब के लिए दुआ करना।